तो फिर आप Angle Grinder में drill चौक लगा के आप यूज़ करना चाहते हैं तो आपको छोटा सा एक एरोप्टर लेना पड़ेगा। तो उस एरोप्टर लेने के बाद आपके कोई भी एक जो drill चौक है ऐसे आप ले लीजिएगा, तो अच्छी तरह से फिटिंग कर लीजिएगा आपके जो Angle Grinder में, तो आप कर पाएंगे। तो इसी जो चौक और ये जो एरोप्टर है ये हमने आज यहाँ पर ऑर्डर किया है, तो ये हमने यहाँ पर आ गया है। तो अभी ये अनबॉक्सिंग करके आप लोगों को दिखाएंगे। तो इसी छोटा सा एरोप्टर लेके आपके जो भी Angle Grinder है वो Angle Grinder में आप सेट कर दीजिएगा। सेट करके आप जो हेवी जो लोड जहाँ पर ज़्यादा है, जो नॉर्मल जो drill machine से आप काम नहीं कर पा रहे हैं, तो ऐसे आप चौक और एरोप्टर लगा के उस Angle Grinder के साथ आप कर पाएंगे। तो यहाँ पर देखिए 1.5 से 10 mm तक 10 mm का जो चौक है यहाँ पर हमने ऑर्डर किया है और इसके साथ जो एरोप्टर भी यहाँ पर दिया गया है। कोई भी drill machine है और आपको उस drill machine में से आप जो भी काम कर रहे हैं वहाँ पर ज़्यादा प्रेशर नहीं जा रहा है और ज़्यादा लोड नहीं ले रहा है, तो ऐसे आप एक चौक आप ले सकते हैं। तो इसका जो ऑनलाइन से हमने परचेस किया है तो ये 300 के आसपास इसका प्राइस हुआ है। तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहाँ पर जाकर वो प्राइस देख सकते हैं और उस लिंक से आप ले भी सकते हैं। तो देख सकते हैं ऐसे टाइप का जो चौक आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर मेन जो है तो इसी जो वॉशर है आप लोग यहाँ देख सकते हैं, तो इसी वॉशर को जो आपके Angle Grinder के साथ लगाना है और आपको लूज वगैरह करना है तो ऐसे चाबी आपको मिल जाएगा। तो फिर देख सकते हैं ऐसे आपको Angle Grinder में फिटिंग करना है। फिटिंग करके आपको जो भी आपको काम करना है आप यहाँ पर कर पाएंगे। तो आ, इसका जो फुल वीडियो हम लोग जब तैयार करेंगे तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे, वहाँ पर जाकर वो देख सकते हैं। तो फिलहाल अभी के लिए इतना ही। तो thanks ये छोटा सा वीडियो देखने के लिए, और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा और ऐसे ऑडियो ऐसा कीजिए मेरे चैनल को दबा दीजिए।